हम लोग पहुचा हैं बस इस्टैन बस तो दोस्तों हम लोग पहुचा हैं अपने गाउं हलो दोस्तों गूड मॉर्णिंग तो कैसे आप सभी लोग मैं भी ठीक हूँ और आज में जा रही हूँ अपने घर अभी मैं लाबाद में थी तो जा रहे हैं अपने घर और आप लोग बने रहे हैं हमारे इस ब्लॉग में ले चलते हैं आप लोग को अपने गाउं मैं आप लोगसर घर लोगां रहे हैं कि अब लोग पहुंचाएं बस इस्टैन बस थोड़ी दूर पे हैं देख सकते हैं आप लोग भी अब यहां से बस पकड़ेंगे आजमगर के लिए फिर अपने गाउं कि अब लोग बस में आगे हैं बैच दूके हैं और यहां से आजमगर का सब्वार चार खंटे का है तो हम लोग चार खंटे में पहुंचाएंगे अपने गाउं कि अढ़把 टीधा हैं तर यहां से तक्राष्या चार जाई से थाहां एजम चार में अपने भी तो दोस्तों हम लोग पहुंचा हैं अपने गाउं बस रास्ते में हैं जश्ट अभी उत्रे हैं बस से अब जा रहे हैं घर पे एक अलग ही खुशी होती हैं अपने घर पे जाने की आदमी कितना ही बाहर आले लेकिन शुकून घर पे ही मिलता है अपने फैमली के साथ हम लोग पहुच ही आएं हैं सामने दिख रहा होगा हमारा घर वो बस यहां से थोड़ी दूर पे हैं तो बने रही हैं आप लोग हमारे ब्लॉग में ले चलते हैं सब लोग को अपना इखा अगर यहां से दिख रहा है वो है इसकाई ब्लू पेंट है यह देखे फ्रेंड्स अब है इधर यलो हरा कितना अच्छा लग रहा है जर पहुचाएं अपने घर इंदर मम्मी पीछे खे़एं थी फिर αναइब ज़ा है इधर मेरा भाई है जो कुछ काम कर रहा लें प्याज लगाए जाया टो मम्मी और भाई लोग ये सब काम कर रहे हैं पीछे ही । क्या लगा रहे हो प्याज तो प्याज लगा रहा है मेरा भाई इधर मेरे चाचा है वो भी लगा रहे हैं आलू की खुदाई हो रही है हाल न आरहा है कि हम तो घर आगें अब जा रहे हैं कुछ खाएंगे प्याइंगे भूग भी लगी है ममी इधर मूली लेकर खड़ी अधर देखो इधर सक्षी यह भी खड़ी है बैग लेके ही तो फेन अब जा रहे हैं घर ममी भी खेत में इती मामे मूली दिखा रही है आरे आज ली पाई पर भे लिका ममी नमस्ते सरकार इदर भाईया साक्षी की सब सहेली जूटी है यह देखिए बहुत दिन के बाद आई है ना तो सब मिलने आई है का कुछ पाउलू की नए कुछ ना मिला साक्षी कुछ ना थालून के देनी का तो फ्रेंड आज कब लोग यहीं पर खदम करते हैं मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में तब तक ले बाई बाई